फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Samsung Galaxy S24 Android mobile phone में phone karte samay अगर awaaz nahi aa rahi hai तो इस प्रॉब्लम को आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं। आज की इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ। तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, कई बार ऐसा होता है ना, phone karte samay awaaz nahi आती है, तो इसकी सॉल्यूशन के लिए करना क्या है, देखिए सबसे पहले मोबाइल फोन को रीस्टार्ट कर लेना है एक बार, ठीक है। अब देखिए अगला काम ये करना है, मोबाइल फोन का जो फाइल का ऐप होता है ना, फाइल का ये ऐप ओपन करना है। इसमें आपको नीचे की साइड ऐप्स का ये ऑप्शन आपको टैप करना है। इसके अगले पेज इस पेज में आपको सबसे ऊपर <coughs> सिस्टम ऐप पे टैप करना है। अब आपको यहाँ पर ना नीचे आना है, इसमें आपको नीचे ये ऑप्शन मिलता है एंड्रॉइड सिस्टम इंटेलिजेंस का। इसके ठीक सामने आपको थ्री डॉट पे टैप करना है। आपका ये पेज आएगा छोटा सा, इसमें ऐप इन्फो पे टैप करना है। इसके अगले पेज में आपको नीचे की साइड स्टोरेज पे टैप करना है। यहाँ पर आपको नीचे क्लियर कैच पे टैप करना है, तो आपके कैच के सामने वाला डेटा जीरो हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए अगला काम आपको करना क्या है, आपके मोबाइल फोन का जो स्पीकर होता है ना, उसे आपको हल्के हाथों से साफ कर लेना है। होता क्या है, उसमें थोड़ी बहुत धूल मट्टी चिपक जाती है जिसके कारण आवाज नहीं आती है, तो ध्यान रखना है स्पीकर को ना हल्के हाथों से साफ करना है, ठीक है। अगला काम करना है क्या, आपको अपने मोबाइल फोन का ना सॉफ्टवेयर आपको चेक करना है कि वो अपडेट है या नहीं है। पहले तो मोबाइल फोन का इंटरनेट आपको चालू कर लेना है, इसके बाद आपको मोबाइल फोन का सेटिंग पेज ओपन कर लेना है, ठीक है ना। सेटिंग पेज में आपको सबसे ऊपर ये सर्च आइकन का ऑप्शन आपको टैप करना है। यहाँ पर आपको सबसे ऊपर ये सर्च बार में सॉफ्टवेयर आपको लिखना है, ठीक है। आपको नीचे की साइड ये ऑप्शन होता है सॉफ्टवेयर अपडेट का, इसे टैप करना है। अब आपको यहाँ पे ना डाउनलोड एंड इंस्टॉल पे टैप करना है। तो आपको जो है इस वाले पेज पे अगर कोई भी अपडेट का बटन या डाउनलोड इंस्टॉल अगर लिखा हुआ दिखाई देता है तो उसे आपको टैप करके फोन का सॉफ्टवेयर अपडेट कर लेना है, ठीक है ना। अब देखिए यहाँ पर आपको अगला काम करना है क्या है, आपको मोबाइल फोन को ना रीसेट करना है। देखिए दोस्तों यहाँ पे मोबाइल फोन को ना रीसेट आपको तब करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस काम नहीं करते ना, तब आपको फोन को रीसेट करना है, अदरवाइज नहीं करना है। फोन को रीसेट करने के लिए फोन का सेटिंग पेज ओपन कर लीजिए। सबसे ऊपर ये सर्च आइकन पे टैप करना है। यहाँ पे सबसे ऊपर सर्च बार में रीसेट आपको लिखना है। आपको नीचे की साइड फैक्ट्री डेटा रीसेट का ऑप्शन शो होता है, इसे टैप करना है। आपका फोन डायरेक्टली आपको सेटिंग में लाएगा। फैक्ट्री डेटा रीसेट पे टैप करेंगे तो अगले पेज में आपको नीचे की साइड ये रीसेट का ऑप्शन आपको टैप करना है। इससे आपका फोन जो है रीसेट हो जाएगा और आपके phone karte samay जो awaaz nahi आती है ये प्रॉब्लम आपकी सॉल्व हो जाएगी। लेकिन फोन को रीसेट करने से पहले दो बातों का ध्यान रखना है। पहली बात ये ध्यान रखनी है, आपके फोन में जितना भी डेटा है सारा डेटा आप किसी भी दूसरे फोन में ट्रांसफर कर लीजिए या आप अपने फोन का डेटा का बैकअप ले लीजिए। दूसरी बात ये ध्यान रखनी है, आपके फोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। ये दो काम आपको पहले करना है, उसके बाद मोबाइल फोन को रीसेट करना है, ठीक है। तो दोस्तों इस वीडियो में मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस आपको यूज करने हैं, इससे आपकी ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी।